Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर टेन है। अगर अभी तक आप लोगों ने प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं तो पहले आप वो देख लीजिए। साथ ही गाइस, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी किया कीजिए। इस पार्ट के स्टार्ट में ही गोंगचन जब ऑफिस जा रहा था तो यूरिम को बस स्टैंड पर खड़ा हुआ देख लेता है। बस हॉर्न लगा के उसे बुला लेता है। यूरिम को भी आना पड़ता है। पूछ रहा था कहाँ जा रही हो? यूरिम बोलती है दादाजी के लिए मैं स्वीट बंस लेने जा रही हूँ। गोंगचन बोलता है कि सच में जा रही हो या कहीं घूमने जा रही हो कल रात की तरह? यूरिम बोलती है तुम्हें पता भी है कितना मुश्किल है ये स्वीट बंस लाना। तो गोंगचन बोलता है चलो फिर कार में बैठो, मैं देखना चाहता हूँ तुम काम भी करती हो या नहीं। और बस अगले ही पल दोनों मार्केट में पहुंच चुके थे और गोंगचन ने तो यूरिम का दिमाग खराब किया हुआ था, उसे पूरी तरीके से तंग कर दिया था। यूरिम इससे परेशान हो गई थी। खैर अब शॉपिंग वगैरह करने के बाद ये दोनों बंद खाते हुए वापस आ रहे थे। गोंगचन बोलता है कहीं मेरी कार टो तो नहीं हो गई होगी। यूरिम बोलती है अरे ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ होगा। लेकिन जब वहाँ पहुंचते हैं तो कार की जगह तो एक लेटर था कि कार टो हो चुकी है। बस फिर तो यूरिम बहाने बनाने लगती है कि चलो चलो बर्फ गिरने वाली है। दोनों बस से पहुंचते हैं। अब गोंगचन से बोल रही थी पता चला तुम्हें कितना मुश्किल होता है बंद खरीदना। गोंगचन बोलता है ठीक है तुम कल से अब टैक्सी से जाया करोगी। यूरिम बोलती है मेरे पास पैसे नहीं है। गोंगचन बोलता है वो मैं दूंगा। अब तो यूरिम खुश हो जाती है और गोंगचन से बोलती है अब तुम भी कहीं भी सो जाते हो और कुछ भी खा लेते हो, इसका मतलब तुम भी मेरी तरह बन रहे हो। गोंगचन से रोक के बोलता है तुम अपने आप से मुझे बिल्कुल कंपेयर मत किया करो, ये मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। यूरिम बोलती है तो मुझे कौन सा अच्छा लगता है, मुझे भी तो बिल्कुल पसंद नहीं हो। नेक्स्ट डे सेक्रेटरी गोंगचन से बोल रही थी सर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, बट अगर आपकी रियल कज़न नहीं मिली तो क्या आप यूरिम को हमेशा अपनी कज़न बना के रखेंगे? गोंगचन बोलता है बिल्कुल भी नहीं, वो मेरी रियल कज़न नहीं है। अब अगले सीन में सेक्रेटरी को देख के जो कि उसके पास आ जाता है और बोलने लगा था कि आप खाना खाने जा रही हैं? सेक्रेटरी हाँ बोलती है, जो कि उसके हाथ में हाजमोला की गोली रख देता है, कहता है खाने के बाद खा लीजिएगा। अब सेक्रेटरी भी इसे thank you बोल के वहाँ से निकल जाती है। आगे जाकर के वो किसी को अपना बिजनेस कार्ड दे रही थी। बस जोकी को तो ये बहुत ही अच्छा लग जाता है और सीधे पहुंच जाता है उसी मॉडल एजेंसी के पास। कहता है मैं आपका मॉडल बनने के लिए तैयार हूँ, पर मुझे मेरे नाम का कार्ड चाहिए। वहाँ से कार्ड बनवाने के बाद फिर से सेक्रेटरी के पास आता है, उसे कार्ड देकर के बोलता है ये मेरा नाम वाला कार्ड है। और सेक्रेटरी से उसका कार्ड लेके ऐसे खुश हो रहा था जैसे ये इसकी शादी का ही कार्ड है। वहीं दूसरी तरफ दादाजी यूरिम से पूछ रहे थे क्या उसका कोई बॉयफ्रेंड है। यूरिम मना करती है। उसके बाद दादाजी ने तो लाइन लगा दी थी लड़कों की फ़ोटो की। अब यूरिम तो शर्मा के वहाँ से भागी जाती है और बाकी सब लोग भी इसकी हरकतों पे हंस रहे थे। और अब आगे दादाजी गोंगचन से बोल रहे थे कि मैं जुंगवो और यूरिम को साथ में लाना चाहता हूँ। गोंगचन बोलता है जुंगवो की टाइप की नहीं है यूरिन। दादाजी बोलते हैं ये क्या कह रहे हो तुम, क्या वो सुंदर नहीं है? गोंगचन बोलता है हाँ सुंदर है पर वो उसकी टाइप की नहीं है। दादाजी बोलते हैं मैंने कहा वो सुंदर है या नहीं। दादाजी यूरिम की तारीफ करने लगे थे और गोंगचन से भी ज़बरदस्ती बुलवा ही देते हैं कि वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। अब गोंगचन वहाँ से आता है और यूरिम को देखता है बड़े भयानक तरीके से एप्पल खाते हुए।
तो बेचारे को तो शौक सही लग गया था। इधर दादाजी ने तो ठान लिया था कि वो जुंगवो और यूरिम को एक करके रहेंगे, तभी यूरिम उनके पास रहेगी। और अब वो अंकल आंटी से जाके भी पूछ रहे थे, मेरी यूरिम खूबसूरत है ना? ये लोग भी हाँ बोल देते हैं। अब दादाजी यूरिम के पास जाकर के उसे एक ड्रामा की टिकट देते हैं, बोलते हैं ये तुम गोंगचन के साथ जाकर के देख लेना। उसके बाद यूरिम को देख के बोलते हैं तुम वाकई बहुत खूबसूरत हो। यूरिम तो हंसने लगी थी। दूसरी टिकट जाकर के गोंगचन को दे देते हैं, कहते हैं ये जुंगवो को दे देना। गोंगचन बोलता है कि यूरिम उसके टाइप की नहीं है। दादाजी बोलते हैं जैसा कहा है वैसा करो। अब ये जाकर के जुंगवो को टिकट दे देता है। जुंगवो बोलता है मैं ये नहीं देखता। गोंगचन बोलता है दादाजी ने कहा है तो तुझे देखना पड़ेगा। लेकिन फिर उससे बोलता है मुझे तेरे ऊपर पूरा विश्वास है। जुंगवो को समझ नहीं आता ये क्या कह रहा है। वहीं दूसरी तरफ यूरिम को इन लोगों ने बहुत अच्छे से रेडी कर दिया था। यूरिम भी कह रही थी मुझे इतने अच्छे से रेडी नहीं होना है, पर दादाजी के आगे किसकी चलती है। इतने में गोंगचन आके यूरिम को देखता है। फिर दादाजी गोंगचन से बोलते हैं यूरिम कैसी लग रही है? गोंगचन बोलता है बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है। दादाजी बोलते हैं क्या कहा तूने, फिर से बोल। अब बेचारे को बोलना ही पड़ता है बहुत अच्छी लग रही है। खैर अब यूरिम गोंगचन के पीछे जाके बोलती है चलो अब देखने नहीं चल रहा है। गोंगचन बोलता है नहीं मैं नहीं जा रहा, और तुम क्या ये कपड़े पहन के जाने वाली हो? यूरिम बोलती है हाँ मैं अच्छी लग रही हूँ ना। गोंगचन बोलता है बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही। यूरिम बोलती है ये कितना बुरा है। वहीं गोंगचन परेशानी में सोच रहा था कि सच में ये स्कर्ट पहन के जाने वाली है। तो वहीं यूरिम ने वो ड्रेस चेंज कर ली थी और टिकट भी जाके सियुंग को दे दिया था कि तुम जाकर के गोंगचन के साथ ये देख लेना। पर जब सियुंग पहुंचती है थिएटर में तो वहाँ पे तो जुंगवो था। ये दोनों एक दूसरे को देख के एक दूसरे की कंडीशन पे हंस रहे थे। ये बोलती है इसका मतलब ओपा तुम्हें और यूरिम को मिलवाना चाहते थे और यूरिम मुझे और ओपा को। जुंगवो बोलता है गोंगचन ने ये सब कुछ दादाजी के कहने पे किया था। सियुंग बोलती है तो मैं तुम्हें और यूरिम को मिलाने में साथ दूंगी। जुंगवो बोलता है तो इसका मतलब मुझे तुम्हारी हेल्प करनी होगी गोंगचन के केस में। सियुंग हाँ बोलती है, पर जुंगवो तो उसे साफ साफ मना कर देता है। सियुंग सोच रही थी कि अब वो दोनों क्या कर रहे होंगे। तो वहीं गोंगचन यूरिम को देखता है और बोलता है तुम इतनी जल्दी वापस आ गई। यूरिम बोलती है ये सवाल तो मुझे तुमसे पूछना चाहिए। अब दोनों को समझ में आ गया था कि एक्चुअली में हुआ क्या है। गोंगचन बोलता है दादाजी को पता चला तो उन्हें बुरा लगेगा। यूरिम बोलती है ठीक है फिर मैं थोड़ी देर टाइम काट के आती हूँ। गोंगचन बोलता है मैं भी चलूंगा। यूरिम कहती है मत आओ, तुम्हारे साथ रह के मैं बोर हो जाती हूँ। गोंगचन बोलता है पर तुम्हारे साथ रहना मुझे तो अच्छा लगता है क्योंकि तुम्हारी शक्ल कॉमिक जैसी है, मुझे हंसी आती रहती है। यूरिम क्यों तो इसकी बातों से गुस्सा आ रहा था, लेकिन तभी गोंगचन बोलता है क्या तुम्हें सिक्सटी थ्री बिल्डिंग याद है? यूरिम हाँ कहती है। गोंगचन कहता है चलो फिर वहीं चलते हैं। यूरिम तो बहुत ज़्यादा खुश होने लगी थी। अब जब ये बिल्डिंग के टॉप पे जा रहे थे तो यूरिम तो कुछ ज़्यादा ही खुश हो रही थी और गोंगचन इसकी हरकतें देख के ऊपर पहुंचने पे यूरिम सब कुछ हैरानी से देखने लगी थी और गोंगचन को स्टोरीज भी सुनाने लगी थी। गोंगचन कहता है ये बचपन की अफवाह है। यूरिम कहती है तुम्हें जान के हैरानी होगी पर ये झूठ मैं नहीं बोला था पहली बार, और देखो आज ये वर्ल्ड फेमस झूठ हो चुका है। गोंगचन तो इसकी बात पे विश्वास भी कर लेता है। तभी यूरिम बोलती है देखो मैंने तुम्हें फिर से उल्लू बना दिया। गोंगचन हंस रहा था।
खैर अब आगे लिफ्ट में जाने से पहले यूरिम बोलती है, अगर हम सांस रोक के लिफ्ट में कोई भी विश मांगे तो वो हमारी पूरी हो जाती है। अब लिफ्ट में गोंगचन सांस रोक भी लेता है और यूरिम को पता चल जाता है। वो फिर से उसका मजाक बनाने लगी थी, कहती है मैंने झूठ बोला और तुम फिर से फंस गए। गोंगचन को बुरा लगने लगता है। अब आगे जेब्रा क्रॉसिंग के टाइम पे फिर से यूरिम गोंगचन को उल्लू बनाई थी, अगर हम सफ़ेद स्ट्रिप्स पे चलेंगे तो गुड लक आएगा। गोंगचन बोलता है मैं तुम्हारी बात पे अब विश्वास नहीं करने वाला, लेकिन कुछ दूर जाने पे ही वो फिर से यूरिम की बात पे विश्वास कर लेता है और यूरिम फिर से इसके ऊपर हंस के जा रही थी। अब तो गोंगचन भी हंसने लगता है। वहीं दूसरी तरफ सियुंग और जुंगवो अलग ही देवदास पार्टी कर रहे थे, तो दूसरी तरफ सेक्रेटरी को रियल कजिन की जो फैमिली फोटो मिलती है उसमें यूरिम के फादर भी थे। वहीं दूसरी तरफ यूरिम गोंगचन से बोल रही थी, तुम पाँच तक गिनती गिनोगे और जो पर्सन तुम्हारे सामने आएगा तुम्हें सच में उससे प्यार हो जाएगा। जिन कहता है तुम फिर से उल्लू बना रही हो। यूरिम उसे डराने लगती है, पर इस बार ये दोनों कुछ ज़्यादा ही करीब आ गए थे और सिचुएशन ऑकवर्ड हो जाती है। यूरिम तो वहाँ से सामान लेने के लिए भाग जाती है, पर तभी गोंगचन यूरिम को ढूंढने लगता है। उसे यूरिम मिल नहीं रही थी तो वही टेक्निक वो आजमाता है। वो पाँच तक गिनती गिनता है, तभी अचानक से सारी लाइट जलने लगती है और लाइट के बीच से उसे हंसती हुई यूरिम दिखाई देती है। उस समय गोंगचन के दिल की धड़कन तेज हो गई थी और वो अपने आप से कह रहा था, तू सच में पागल हो चुका है। तभी यूरिम उसे अपने पास बुलाती है, पर गोंगचन को समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। यूरिम उसे बोलती है, मुझे पाँच डॉलर दो, मुझे स्वीट पोटैटो खरीदने हैं। गोंगचन बोलता है, तुम्हारे लिए भला मैं पैसे क्यों दूँ? यूरिम बोलती है, ऐसे थोड़ी ना है, तुम भी तो खाओगे, मेरे पास पैसे नहीं है तभी मांग रही हूँ। गोंगचन बोलता है, मुझे भूख नहीं लग रही, चलो तुम यहाँ से। यूरिम बोलती है, रुक जाओ कंजूस, मेरे पास पैसे हैं, मैं ही ले आती हूँ। गोंगचन बोलता है, इसने पाँच डॉलर के लिए मुझसे झूठ बोला। वो बोलता है, एक नंबर की झूठी है, मुझे इसके बारे में सोचना ही नहीं चाहिए। यूरिम ने स्वीट पोटैटो खरीद लिए थे पूरे घर के लिए। गोंगचन से बोलती है, चलो तुमने पैसे नहीं दिए हैं फिर भी तुम खा सकते हो, मैं तुम्हारे लिए भी लाई हूँ। गोंगचन बोलता है, तुम ही खाओ और खाती रहो, मुझे नहीं खाना। यूरिम बोलती है, तुम मेरे झूठ में फंस गए थे इसलिए मुझसे गुस्सा हो। गोंगचन बोलता है, आपसे तुम्हारे किसी भी झूठ में मैं नहीं फंसने वाला हूँ। यूरिम बोलती है, चलो देखते हैं। यूरिम को खाते खाते फंदा लग जाता है, इतना बुरा कि उसे सांस भी नहीं आ रही थी। गोंगचन भी घबरा जाता है, वो उसके लिए गाड़ी रोक के पानी लेने के लिए जाता है, लेकिन जब पीछे देखता है तो यूरिम हंस रही थी। इसका मतलब वो फिर से उल्लू बन चुका था, पर अब वो काफ़ी गुस्से में था। यूरिम बोलती है, देखा तुम फिर उल्लू बन गए। गोंगचन बोलता है, हाँ, लेकिन आइंदा तुमने ऐसा कुछ भी किया तो तुम बहुत पछताओगी। यूरिम बोलती है, चल झूठे। गोंगचन बोलता है, तुम्हें पता है ना तुम्हारी सैलरी मैं ही देता हूँ, फिर तुम देखना। यूरिम बोलती है, सॉरी, इतना गुस्सा क्यों हो रहे हो? पर फिर आगे गोंगचन अपने दिल से कह रहा था, तुझे कुछ भी नहीं हुआ है, ये सब कुछ भी एक यूरिम का झूठी है। वही नेक्स्ट डे दिखाया जाता है, गोंगचन के पास आके सेक्रेटरी वही फैमिली फोटो दे देती है। गोंगचन बोलता है, अगर ये पर्सन मिल जाए तो हम मालूम कर सकते हैं। वो यूरिम के डैड की बात कर रहा था। सेक्रेटरी कहती है, हाँ हम इन्हें ढूंढ रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ यूरिम दादाजी के साथ थी और दादाजी ने हॉस्पिटल में जुंगवो को बुला लिया था उसका ड्राइवर बनने के लिए। जुंगवो बोलता है कि आपने सिर्फ ड्राइवर बनने के लिए बुलाया है। दादाजी बोलते हैं कि तू नहीं बनना चाहता। जुंगवो बोलता है, हाँ बनना चाहता हूँ ना। दादाजी उसे इशारों में कहते हैं, जाके इसके साथ बाहर खाना भी खा लेना। तो अब बाहर आने पे जुंगवो यूरिम से बोल रहा था, दादाजी चाहते हैं कि मैं उनकी ग्रैंड डॉटर का हस्बैंड बन जाऊं, तो तुम बताओ क्या ये चलेगा?
यूरिम बोलती है, भले ही सारी लड़कियां तुम पे मरती हो, लेकिन मैं ऐसी बिल्कुल भी नहीं हूँ। जुंगो बोलता है, ट्राई तो करके देखो, वैसे भी दादाजी ने कहा है तो इच्छा तो पूरी करनी पड़ेगी, चलो साथ में मूवी देखते हैं। वहीं दूसरी तरफ आंटी ने गोंगचन को कॉल करके कहा था आज रात वो लोग घर पे नहीं आने वाले हैं, इसलिए वो घर जल्दी चला जाए ताकि यूरिम अकेली न रहे। तो बस गोंगचन अपने सारे प्लान्स कैंसिल कर देता है और उसके बाद यूरिम के लिए सुशी लेने के लिए पहुंच गया था। पर तभी से जुंगवो का कॉल आ जाता है। वहीं यूरिम जुंगवो से बोल रही थी, अरे इसे बुलाने की क्या ज़रूरत थी, इन्होंने गोंगचन को बुलाया था। जुंगवो बोलता है, क्योंकि मैं तुम्हारे दिल का टेस्ट लेना चाहता हूँ, जो तुमने डिसाइड किया है तुम उसे मान भी रही हो या नहीं। तभी गोंगचन आके बोलता है, तुम दोनों अकेले मूवी देख सकते थे, मुझे क्यों बुलाया है? यूरिम बोलती है, मैंने नहीं बुलाया है। तभी जुंगवो यूरिम को पकड़ के बोलता है, हम दोनों अनएम्प्लॉयड हैं और तेरे पास पैसे हैं, इसीलिए तुझे बुलाया है। गोंगचन बोलता है, तो सिर्फ पैसों के लिए बुलाया है। अब आगे जुंगवो और यूरिम तो दबा के स्नैक्स खरीद रहे थे और गोंगचन इन्हें देख के हंस रहा था। जुंगवो गोंगचन के पास जाके कहता है, भाई तू ऐसे ही पैसे कमाता रहे ताकि हम ऐसे ही मूवी देखते रहें। तभी यूरिम इन दोनों को देख के कहती है, तुम दोनों तो एक मैरिड कपल लग रहे हो। तो जुंगवो बोलता है, हाँ मैं डैडी और ये मम्मी। अब गोंगचन इसकी बातों से चिढ़ गया था। जुंगवो बोलता है, चल ठीक है मैं माफ़ी मांगता हूँ, तू डैडी और मैं मम्मी, अब तो खुश हो जा। अब ये लोग अंदर जाके पिक्चर हॉल में बैठते हैं और जुंगवो यूरिम से कह रहा था, बेटा तुम्हारी मम्मी कुछ ज़्यादा ही नकचढ़ी है। यूरिम कहती है, थोड़ी नहीं बहुत ज़्यादा ही। गोंगचन की बातों से परेशान होकर जाने लगा था, फिर ये दोनों लोग उसे बैठा ही लेते हैं। मूवी स्टार्ट हो जाती है और पूरी पिक्चर में यूरिम सिर्फ खा ही रही थी और उसके बाद सोने लगती है। अब गोंगचन उसका सिर अपने कंधे पे रखने ही वाला था, पर इतने में ही जुंगवो उसका सिर अपने कंधे पे रख लेता है और गोंगचन को ये देख के अच्छा नहीं लगा था। वहीं दूसरी तरफ सेउंग गोंगचन के ऑफिस पहुंचती है। उसे पता चला था वो तो निकल गया है पहले ही, उसे ये जान के बुरा लगा था। इधर यूरिम की आंख खुल जाती है और वो जुंगो के कंधे से हट जाती है। फिर वो गोंगचन को देख के उससे बोलती है, ये मूवी में क्या चल रहा है? गोंगचन बोलता है, एक काम करो, अपना मुंह पोंछो और दोबारा से सो जाओ, तुम्हें पता भी है कब से सो रही हो तुम। अब आगे मूवी हॉल से बाहर आते वक्त गोंगचन यूरिम को बचा रहा था भीड़ से और यूरिम को ये अच्छा लग रहा था, लेकिन कुछ दूर जाने पे ही उसे सियुंग का कॉल आ जाता है और यूरिम उससे बोलती है, एक काम करो तुम चले जाओ अपनी डेट पे, मैं जुंगो के साथ रहूंगी। जुंगो भी बोलता है, तू चिंता मत कर, मैं यूरिम को घर छोड़ दूंगा। गोंगचन भी अब ओके बोल देता है और अब इन्हें जाते हुए देख रहा था। वहीं जुंगवो खाना खाते टाइम यूरिम से बोल रहा था, जो भी कुछ तुमने अभी कहा था अगर ये झूठ है तो तुम बहुत अच्छा झूठ बोल लेती हो। यूरिम बोलती है, झूठ बोलना भी एक कला होती है। जुंगवो बोलता है, भला ये कैसे? यूरिम उसे एक मिर्ची खा के बोलती है, अब तुम बताओ कि ये मिर्ची तीखी है भी या नहीं। जुंगवो बोलता है, तुम ऐसे दिखा रही हो इसके अंदर मिर्ची नहीं है, तुम झूठ बोल रही हो। यूरिम बोलती है, शायद इसके अंदर मिर्ची हो। जुंगवो बोलता है, मैं बहुत कंफ्यूज हो गया हूँ। यूरिम बोलती है, तो फिर खुद ट्राई करके देखो ना कि इसके अंदर मिर्ची है या फिर नहीं। जब जुंगवो मिर्ची खाता है तो उसकी हवाएं उड़ जाती हैं, वो काफ़ी तीखी थी। वो यूरिम से बोल रहा था, तुम वाकई झूठ बोल लेती हो। यूरिम बोलती है, प्यार भी ऐसे ही होता है, दर्द छुपाना पड़ता है, बस नज़रों से किसी को समझना आए। दोनों ही मिर्ची खा के अपने प्यार के गम में रो रहे थे। अब आगे जुंगवो यूरिम से बोल रहा था, अब तुमने उसे बुलाने का सोचा ही है तो तुम मुझे चांस दे के देखो, मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा। यूरिम बोलती है, क्या मजाक कर रहे हो? जुंगवो बोलता है, एक बार ट्राई करके तो देखो। यूरिम बोलती है, तुम्हें पता है मेरे दिल में ऑलरेडी कौन है।
जुंगवो बोलता है, पर तुम्हें नहीं पता मेरे दिल में कौन है और मैं वाकई मजाक कर रहा था या ये सब कुछ सच में कह रहा था। यूरिम कहती है, सच सच बताओ तुम मजाक कर रहे थे ना? जुंगवो बोलता है, रहने दो, जान के क्या करोगी। यूरिम इसकी बातों से हैरान थी। जुंगवो बोलता है, चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। यूरिम कहती है, रहने दो, मैं अकेली चल जाऊंगी। जुंगवो कहता है, भले ही मुझे पीठ दिखा के चली जाओ, लेकिन मैं तुम्हारा यहीं पे इंतजार करूंगा। वहीं दूसरी तरफ सियोंग गोंगचन से कह रही थी, यूरिम और जुंगवो साथ में काफ़ी अच्छे लगते हैं और दादाजी भी उनकी जोड़ी बनवाना चाहते हैं, लेकिन गोंगचन ये मानने को तैयार ही नहीं था कि वो दोनों एक साथ हो भी सकते हैं। खैर अब आगे गोंगचन यूरिम से पहले ही घर पहुंच गया था। यूरिम आने के बाद बोलती है, क्या तुम पहले ही आ गए और आंटी अंकल कब आएंगे? गोंगचन बोलता है, आज रात को वो नहीं आने वाले हैं। यूरिम बोलती है, इसका मतलब तुम और मैं अकेले हैं? गोंगचन हाँ बोलता है। यूरिम तो डर के ऊपर भाग जाती है और गोंगचन पूछता ही रह गया था, क्यों आई हो इतनी लेट से? देखता है तो यूरिम तो यहाँ थी ही नहीं। ये तो अपने रूम में जा करके पागलों वाली हरकतें करने लगी थी। कहती है, क्या करूँ, जिनी के घर चली जाऊँ, पर जिनी तो शहर से बाहर गई हुई है। फिर सोचती है, रात को मैं और गोंगचन अकेले हैं, कहीं रात को कुछ गड़बड़ हो गई तो। वो सोचती है कि वो अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर पाई और उसने गोंगचन के साथ कुछ बुरा कर दिया तो। सोचती है, नहीं नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं सोचूंगी। जा करके गेट को लॉक करती है। उसके बाद सोफा लगा के बैठ गई थी। कहती है, अब सब कुछ अंडर कंट्रोल है। पर तभी गोंगचन ऊपर आता है और यूरिम के लिए सुशी लेके आया था। वो उसका गेट नॉक करता है पर वो तो लॉक था। वो उसे आवाज़ें लगाने लगता है और इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही सेकंड चैनल पे भी एक न्यू ड्रामा स्टार्ट हो चुका है तो आप उसे भी जाकर के देख सकते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।